क्या अभी फाइनली सुकुना के ऊपर कोई भारी पड़ने वाला है? क्योंकि जुजुत्सु काइसन के लेटेस्ट चैप्टर के अंदर यूता का डोमेन फाइनली रिवील हो चुका है और साथ ही साथ हमें यूजी की कर्स टेक्निक के बारे में पता चला जो कि सुकुना के ऊपर काफ़ी भारी पड़ सकती है। इस चैप्टर की शुरुआत होती है हमको यूता और केंजाकू का फ्लैशबैक दिखाया जाता है। पहले हमको लगा था कि भाई यूता ने केंजाकू का सर उसके धड़ से अलग करके उसको वन शॉट कर दिया है, लेकिन इस वाले चैप्टर के अंदर हमको पता चला कि भाई जब यूता ने केंजाकू का सर उसके धड़ से अलग करा था, उसके बावजूद भी अपना केंजाकू जो है वो ज़िंदा था। यूता ने जैसे ही केंजाकू का सर काटा था, वैसे ही भाई केंजाकू के कंट्रोल में जितनी सारी कर्स स्पिरिट थी वो सारे के सारे एकदम से बाहर निकल के आ जाती है। अगर यहाँ पर यूता के पास में रीका नहीं होती तो इतनी सारी कर्स स्पिरिट को रोकना काफ़ी ज़्यादा इंपॉसिबल हो जाता। लेकिन यहाँ पर यूता के पास में रीका थी, इसीलिए भाई रीका एक एक कर्स स्पिरिट को पकड़ के उन सभी को खत्म कर देती है। और दूसरी साइड में अपने केंजाकू भाई साहब आसमान में फ्लोट होकर एकदम से कलिम गेम के अंदर नए रूल ऐड करवा रहे थे। ये वही टाइम था जिस टाइम केंजाकू ने मर्जिंग की प्रोसेस का कंट्रोल पूरा का पूरा सुकुना के हवाले कर दिया था। केंजाकू का सर आसमान में फ्लोट होकर यूता से बोल रहा था कि भाई तुझे क्या लगता है कि मैं अपने हज़ारों सालों की मेहनत भाई एकदम से खत्म होने दूँगा? वो यूता को बोलता है कि भाई मुझे पता ही था कि तू मेरे पीछे आएगा, इसीलिए मैंने बैकअप प्लान ऑलरेडी बना के रखा है। और तभी वो कलिंग गेम के अंदर और एक न्यू रूल ऐड करता है और मर्जिंग के प्रोसेस को स्टार्ट करने का कंट्रोल सुकुना के हवाले कर देता है। और इतना ही नहीं, जो केंजाकू के पास में तेंगन का एम्ब्रियो फॉर्म था, जो कि मेन की बनने वाला था मर्जिंग के प्रोसेस के अंदर, वो उसको भी सुकुना के पास में भेज देता है। बाद में सुकुना उसको सोलो कर लेता है। यहाँ पर एक बात तो क्लियर हो जाती है कि भाई केंजाकू को दुनिया से कुछ लेना देना नहीं था, उसको बस भाई अपनी मर्जिंग की प्रोसेस को स्टार्ट करवाना था। और इसीलिए भाई उसने स्टार्टिंग से ये प्लान बना के रखा था कि भाई अगर मेरे से ये काम नहीं हुआ तो ये काम आगे चल के सुकुना पूरा करेगा। और वो लास्ट में जाके बोलता है कि भाई ताकाबा के साथ में जो मेरी फाइट हुई थी वो मैंने काफ़ी ज़्यादा इंजॉय करी थी। और इसी लास्ट वर्ड के साथ में यूता उसको फाइनली पूरी तरीके से खत्म कर देता है। और इसी के साथ में ये वाला फ्लैशबैक खत्म होता है और हम सीधा फाइट के अंदर आते हैं, जहाँ पर यूता एक चीज नोटिस करता है। यूता वहाँ पर देखता है कि जो उन लोग ने सुकुना के डोमेन को कुछ टाइम के लिए सील कर दिया था, सुकुना अभी उसको कुछ टाइम के अंदर ही फिर से यूज़ कर पाएगा, इसलिए उनके पास में कुछ ज़्यादा टाइम बचा नहीं था सुकुना को खत्म करने के लिए। और इसी के चलते यूता एकदम से भाई सुकुना के ऊपर अपने सॉर्ड से हमला कर देता है, लेकिन सुकुना उसके सॉर्ड को अपनी स्लैशेस का यूज़ करके एकदम से ग्रैब कर लेता है और सुकुना के यूता के सॉर्ड को पकड़ते यूता उस वाले सॉर्ड को छोड़ देता है और सुकुना के पेट के ऊपर जो उसका एक्स्ट्रा मुँह था उसके ऊपर एक पंच देके मारता है। लेकिन सुकुना एक टाइप से इन लोग के साथ में यहाँ पर खेल ही रहा था। उसके बाद में रेखा भी उस वाली फाइट को ज्वाइन करती है, लेकिन भाई सुकुना एक टाइप से इन दोनों के ऊपर भी भारी पड़ रहा था। अगर इसी टाइप से ये लोग सुकुना के साथ में फाइट करते रहते तो भाई इस वाले फाइट का कोई भी रिज़ल्ट नहीं निकल के आता और ना ही अभी यूता के पास में कोई अदर चांस बचा था, इसलिए वो अपने डोमेन को यहाँ पर ओपन कर लेता है। फाइनली यहाँ पर हमको यूता के डोमेन देखने को मिली जिसका नाम है ऑथेंटिक म्यूचुअल लव। तो सुकुना यहाँ पर यूता के डोमेन के अंदर फंस जाता है। यूता अपने डोमेन के अंदर भाई किसी भी बंदे की कर्स टेक्निक को मल्टीपल टाइम कॉपी करके उसको यूज़ कर सकता है और इसी चीज़ का फ़ायदा उठा के वो सुकुना को ज़्यादा से ज़्यादा टाइम तक अपने डोमेन के अंदर बंद करके रखना चाहता है, जहाँ पर वो अपने डोमेन के श्योर हिट इफ़ेक्ट से भाई सुकुना के ऊपर अलग अलग अटैक करके उसको डैमेज करना चाहता है। इसलिए सुकुना यूता के डोमेन के अंदर अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए एक सिंपल डोमेन ओपन कर लेता है। लेकिन यहाँ पर सुकुना के सिंपल डोमेन का कोई भी यूज़ नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पर यूता जो है वो उरो की टेक्निक को कॉपी करके सुकुना को डैमेज कर देता है। यहाँ पर एक टाइप से देखा जाए तो सुकुना जो है वो काफ़ी ज़्यादा बड़े डिसएडवांटेज पे है, क्योंकि जब जब सुकुना यूता के अटैक से बचने के लिए हॉलो विस्कर बास्केट का यूज़ करेगा, तब तक उसके हाथ और मुँह बिज़ी रहेंगे, इसलिए वो यूता के डोमेन के अंदर बाकी कुछ कर नहीं सकता। तो इसीलिए यूता एक टाइप से सुकुना को अपने डोमेन के अंदर बिज़ी रखने का काम करेगा और दूसरे साइड में इतादोरी अपने सोल स्वाइप कर्स टेक्निक का यूज़ करके मेगुमी के बॉडी से सुकुना के सोल को एकदम से बाहर निकाल देगा। तो इन दोनों का यहाँ पर प्लान तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, लेकिन सुकुना को इस वाले प्लान के बारे में ऑलरेडी पता है। अब आगे आने वाले चैप्टर के अंदर ही पता चलेगा कि भाई इन लोग का प्लान कितने टाइम तक वर्क करता है। तो मैं तो आगे आने वाले चैप्टर के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, जिसके अंदर हमको भाई यूता और इतादोरी मिलकर सुकुना को काफ़ी ज़्यादा अच्छी टक्कर देते हुए मिल सकते हैं। तो चलो गाइज़ आज के इस वीडियो के लिए बस इतना ही। तो अगर आपको ये वाला वीडियो पसंद आ गया होगा तो इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट किसी वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।